नमस्कार कैसे आप सब लोग उम्मीद करती हूं बहुत अच्छे होंगे तो यह देखे मैं आप लोग लिए आज बहुत ही अच्छी से टिप्स लेकर आई हूं हो सकता है आप लोग बहुत जादा पसंद आएगा तो यह देखे आप छोटे-छोटे से आलू है और सबसे पहल जरूर से कर लेना चाहिए तो यहां पर थोड़ा बहुत मतलब की जरूरी रहता है करना सुबर का ही टाइम था यह ने सुब़्स सबसे सबसे पहले मतलब की फ्रेस हो जाऊ उसको बाद पिर जो करना है वो करो तो यहां पर बच्चे भी उटगए थे और बच्चे खेल रह ज़ाधा इस त्राइड़ार करता है यह जो मतलब इस तरीके से करना है तो बहुत ही ज्यादा फाइडा उर्वाइदा करता है इस तरीके से जरूर करना चाहिए तो यहां पहackin के आप οै serious बहुत अप später करती हूँ कि आप सब लोगा करते हूं बहुत अच्छ सबुम सबस्क्राइब गये तो पर इसका नाम के है तो वह सही नहीं था तो भी हटा नहीं तो इसका आइकार्ड मांग रहा है तो इसके पास बना नहीं बना हुआ है तो इसलिए उसका नहीं हुआ तो अब कैसे होता है क्या होता है और कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करेंगे और यहां पर देखें बच्चे खेल रहे हैं बुलबुल भी खेल रही है और आदर्श भी है और मैं भी अभी बैठी हूं तो समका ही टाइम पांच बजरा इस टाइम पे तो बस अभी खाना और बनाना है तो अभी खाने बनानी की तैयरी करने जारी हूं अभी क्या बनेगा खाने में तो पता नहीं है अभी बनाओंगी जो भी बनाना होगा तो फिर एकसे साइज कर रही हूं ठोड़ा पानी में ज्यादा तरपीती हूं गरम पानी और गरम पानी के साथ थोड़ा सा मतलब कि शुपर हूं वेसे नीबू अजवाइन दाल चीनि या फिर कच्छी अल्दी यह सब चीजे मतलब लेना चाहिए और वही चीजे मैं लेती हूं मुझे और His अद़ा स्वाइदा हो रहा है और मुझे बहुत कि फाइदा हो रहा है, मतलब कि करना चाहिए сожалению, और एक्सैmemberался भी 20 बार मैं मतलब करती हूं, इस तरीके से मतलब अगर इस तरीके कर दो पाहर का टाइम है तो इस से अच्छा टीपस है आपको कहीं नहीं मिलेगा तो यह मतलब हमारी जैसे हाउस वाइप उनके लिए बहुत ही अच्छा है तो यहां पर देखें यह है इसे हाउस वाइप जो बोरी आता है ना बस वो है तो उसमें यह देखे चोटे-चोटे से यालू है तो इनको इसमें डाल लेना है तो यह देखे तो अगर मतलब कि ऐसे बहुत ही दिक्कत होती है और कब तक हम छीलेंगे बहुत ही टाइम लगता है तो इसलिए मैं इसी में डाल देती हूं थोड़ा सा मतलब जितना आपको लेना है उतना ही आप ले सकते हो तो इसमें देखिए इस तरीके से कर लेना लपेट लेना है तो यहां इसी में डाल दी हूं भी लपेट लेती हूं और उसके बाद आपको धीरे धीरे से इस तरीके से मतलब जमीन मिनट लगेगा और फटाफट से पूरा छिल जाता है देखिए इस तरीके से इस तरीके से करने से बहुत ही ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है और मेहनत भी इतना नहीं लगता है बस दो चार बार में हो जाता है तो तो इतना दिखाई नहीं दे रहा था सही से तो फिर यहां पर मतलब मुवाइल सेट की हूँ और बुल-बुल मेरी मुवाइल पकड़ी हुई है तो देखिए यहां पर इस तरीके से इस तरीके से आपको जमीन पर मतलब पटकना है बस जादा नहीं बस थोड़ा बहुत और उसके बाद अपने आप देखेंगे तो फिर अंदम साफ रहेगा कुछ करने के आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी देखिए बस इस तरीके से आपको कर लेना है तो यहां पर हो गया है अभी मैं चलती हूँ दिखा देती हूँ आप लोग को दीखेंगे कीतना हुआ है तो हेझा यह तो चलिए मैं निकाल के दिखा देती हूँ तो आभी आप लोग देख लिभीजी दिखिए यह ते यहां पर कितना बढ़ीया से साफ हो गया है बस और आग्वा気 दो तो ढिने से और बढ़ी सी और जएका सा Genesis सब किसा मतलब सही साब हो गया है तो इस तरीके से हमिजा मतलब की कर लियना चाहिए क्याकि कि आगर यादा टाइम लगता है बहुत ही ज़्यादा छोट तो यह देखिए अभी मैं इसमें निकाल के रक लेती हूँ उसके बाद इसको धो लेती हूँ तो अभी बनाना है तो यह थोड़ा ही ले оно हो नहीं तो अभी मैं राक देती हूं और ये तो यह सब इसका चिलका और बूरे ख़ाके और वगवा चान तरीके फिर वट के शुज़ए तो इस टोटे चोटे चगर है तो बहुत बढ़िया और आसान तरीका है तो इससे अच्छा टिप्ष तो कहीं मिलेगा है नहीं और आप लोगों ने कहीं देखा भी तो बस अभी निकाल के इसमें रख देती हूं फिर अभी धोँगी थोड़ी देर में तो उसके बाद यहां पर मैंने थोड़ा सा मटर लिया थे देखिए आपे मटर को अच्छे से भून लियू थोड़ा सा तेल डाल के निकाल लियू और यह देखे थोड़ा चटनी बनाना ह है और जोका बच़ा हुआ था यह के नमक इसमें पहले से इता अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लीती हूं और क्योंकि बच गया था तो फिन फिकने से बढ़ी है तो इसको मैं बना लेते हूं तो यहां पर ठोड़ा सा मैं बेसन है और इसमें नमक डाल दी हूं थोड़ा हल बूसाला है ज्यादा नहीं तो यह पर इस तरीकिसे लपेटते जाना है और बढ़ियां से इसका तियार हो गया है तो हम इसको तीकेक को चोटे-चोटे से बना लेते है इस तरीके से और रिंद정ना कर अज़रू से बना के खाना चीए है बहुत ही मतलब टेस्टी बनता है तो यहां पर इस तरीके से में बना के रख ली थी बस अभी मतलब तलते जाना है तो उसमें घोल में बस डाल डाल के तेल में डाल दो तो हमेशा इसका जो यह गोल बनाओ न तो थोड़ा सा मोटा बनाना चाहिए क्योंकि पतला रहेगा तो यह सईसे बनेगा नहीं तो यहां पर देखें में डाल देती हूं और इस तरीके से रहता तो खुब बढ़ियां से और करारी करारी सी बनती है तो इस तरीके से बनाना चाहिए कितना गाढ़ा है तो इसी तरीके से बनाना है तो यहां पर मैं तीन-तीन करके निकालूंगी और तो इस तरीके से और कम आज पर पकाना है क्योंकि तेज आज रहेगा तो जल जाएगा यह तो इसलिए कमी आज पर पकाना है हमें यहां पर देखिए मैंने पलट दिया इसको और अब दिर दिरे पकेगा यहां पर देखिए तीन मैंने निकाला भी है और उसके बार तो यह पर हमारी जो पकोड कोडिती वह बन गहीता यह थोड़ा सा बरकिंदे के इस थैना सारा है यहां पर बनाकर रखी रह्त हूँ मैं तो थोड़ा सा ही बनाई थी ज्यादा नहीं इतना बहुत है नास्ते नास्ते में क्योंकि साम का टाइम हो गया ता फिर खाना भी बनाना है तो इसलिए तो यहां पर देखिए यह है तो इसको बच्चे खा लेंगे क्योंकि यह सिंपल है बिल्कुल साधा तो इसलिए और यह देखिए यह है मेरी एक फ्रेंड है तो बगल में ही उनका जनम दिन था तो यहां कि पॉया ही सब लोग मना रहे थे तो मैंने थोड़ा सा रेकोड ऐसे इनके ममी है और ये पापा है और आ इसके बाद यहां पर उसके पंधा है और यहां पर कनि तो यहां पर कट गए है और सबस्या को आltरिया रहे हैं झाल झाल झाल